नमस्कार, स्वागत है LNMU Notes में। तो देखिए, आप लोगों को पता होगा कि पार्ट थ्री का जो है फॉर्म जो है वो भरा रहा है, ठीक है। पार्ट थ्री सेशन इक्कीस चौबीस का ऑनलाइन फॉर्म भरा रहा है, ठीक है। LNMU Darbhanga part three B A B S C B com honours general जो भी है, Ex-regular रेगुलर वगैरह जो भी जितना भी स्टूडेंट है, ठीक है, सबके लिए जो ये वीडियो जो है वो ज़रूरी होने वाला है, ठीक है। क्योंकि अगर आप लोगों को फॉर्म भरने में कोई दिक्कत आ रहा है, ठीक है, पार्ट थ्री का exam form भरते वक्त आप लोगों को कोई दिक्कत आ रहा है तो आप लोग अब क्या कर सकते हैं। दिक्कत में मैं क्या है कि जैसे आप लोगों का फॉर्म में कुछ गलती मिस्टेक हो गया हो, ठीक है, तो उसका एडिटिंग का जो है वो ऑप्शन नहीं दिया है, ठीक है। लेकिन फ़िलहाल आप लोग क्या कर सकते हैं कि टेक्निकल सपोर्ट दिया हुआ है, ठीक है, तो टेक्निकल सपोर्ट पे जो नंबर दिया हुआ है उसको कॉल करके आप लोग जो है वो जानकारी ले सकते हैं, ठीक है, कि आपका जो है फॉर्म नहीं खुल रहा है, ठीक है, आपका जो फॉर्म नहीं खुल रहा है, फॉर्म नहीं खुल रहा है तो आप जो फॉर्म वो कर सकते हैं, आपका Payment kat Gaya है, ठीक है, आपने जो है वो पेमेंट किया है, Payment kat Gaya है, चौबीस से अड़तालीस घंटा जो है वो हो चुका है, बहत्तर घंटा हो चुका है, फिर भी जो आपका जो है पेमेंट सक्सेस नहीं हुआ है, ठीक है, आपका फॉर्म जो है वो प्रिंट नहीं हो रहा है और फिर से जो दोबारा पेमेंट मांग रहा है, ठीक है, तो ऐसा कोई दिक्कत है तो आप लोग क्या कर सकते हैं, ये जो नंबर दिख रहा है आपको यहाँ पे, ठीक है, ये जो नंबर दिख रहा है आपको, इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, या फिर आप डायल करके रख लीजिए, ठीक है। ये टेक्निकल सपोर्ट यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, तो इस पे जो है वो आप लोग कॉल करके जो है वो जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। आपको जो फॉर्म भरने में दिक्कत हो रहा है उसके लिए जानकारी आप जो है वो इस पर कॉल करके जो है वो ले सकते हैं, ठीक है। लेकिन कॉल अभी नहीं करना है, हो सकता है क्योंकि अभी जो है वो लगभग जो है वो आप छः बजे से पहले जो है वो कॉल कर सकते हैं, ठीक है। टेक्निकल सपोर्ट लगभग छः बजे से पहले काम करता है, ठीक है, तो सुबह का दस बजे से लेकर छः बजे तक लगभग जो है वो काम करता है और बीच में लंच ब्रेक होता है तो उस टाइम में भी आपको कॉल नहीं करना है, दो से तीन बजे के आसपास, ठीक है। तो आप दस से दो बजे तक या फिर तीन, तीन बजे से छः बजे तक जो है उसके आसपास जो है आप कॉल करके देख सकते हैं, ठीक है। जो ये जो क्या बोलते हैं टेक्निकल सपोर्ट में जो नंबर जारी हुआ है, ठीक है, इसमें जो है बहुत सारे स्टूडेंट एक साथ कॉल लगाएंगे तो ये बार बार जो है वो बिजी बताएगा, ठीक है। तो आपको लगातार जो है वो तीन चार बार कॉल करते रहना है, ठीक है। अगर रिंग जाएगा नहीं उठा रहा है, ठीक है, तो फिर भी जो है आपको एक दो बार ट्राई करना है, ठीक है। और बीच बीच में आप कभी कभी जो है वो कॉल करके ट्राई करते रहिएगा, ठीक है, कि अगर लग गया तो आपको जो है वो सपोर्ट मिल जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपको जो है वो टेक्निकल सपोर्ट के बाद कि ये फॉर्म भरने में कोई दिक्कत आ रहा हो तो आप जो है वो इस नंबर पे जो है वो कॉल करके जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। पार्ट थ्री exam form भरने में कोई दिक्कत आ रहा हो, Payment kat Gaya हो, form Print nahi ho raha हो, ये सारा चीज़ जो है वो आप यहाँ से जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं Ex-regular के, जो पिछले सेशन के स्टूडेंट है, ठीक है, पिछले सेशन के स्टूडेंट है, यानी कि जो सेशन अठारह इक्कीस के हैं, ठीक है, जो सेशन अठारह इक्कीस के स्टूडेंट है, उन्नीस बाईस के स्टूडेंट है या फिर बीस तेईस के स्टूडेंट है, ठीक है, तो Ex-regular student है तो उनका फॉर्म कैसे भराएगा, ठीक है। तो देखिए डेटा जो है वो अभी अपलोड ठीक से पूरा जो है वो हुआ नहीं होगा, ठीक है। पूरा रोल नंबर, पूरा डेटा जो है वो यहाँ पे इस लिंक पे, इस वेबसाइट पे जो है वो पूरा स्टूडेंट का जो है वो अपलोड नहीं हुआ होगा, ठीक है। इसीलिए जो है वो बहुत सारा रोल नंबर जो है वो ओपन नहीं हो रहा है, बहुत सारा रोल नंबर खुल नहीं रहा है, ठीक है। और कुछ कुछ क्या हो रहा है कि रोल नंबर डाल रहा है लेकिन जो है वो आपका मोबाइल नंबर गलत होने की वजह से जो है आपको नहीं मिल रहा है, आपको जो है फॉर्म नहीं खुल रहा है, ठीक है। तो अगर ऐसा कुछ होता है, ठीक है, तो अगर कोई ऐसा स्टूडेंट है जो मोबाइल नंबर भूल चुके हैं, तो मोबाइल नंबर भूल चुके हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पे जो है वो रोल नंबर डालना है, ठीक है। रोल नंबर यहाँ पे डालिएगा। रोल नंबर डालने के बाद आपको क्या करना है, गेट कॉन्टैक्ट नंबर पे जो है वो क्लिक करना है, ठीक है। तो रोल नंबर आप डालिएगा यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद गेट कॉन्टैक्ट नंबर पे क्लिक कीजिएगा तो आपको यहाँ पे नाम, ठीक है, नाम के साथ साथ आपको मिलेगा आपका मोबाइल नंबर, ठीक है, नाम और आपका जो कॉन्टैक्ट नंबर जो है वो वो आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया इनके लिए, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं हम लोग कि जो Ex-regular का फॉर्म है, ठीक है, वो ऐसा मतलब सुनने में आ रहा है कि आपका जो exam form है वो कॉलेज में जाके भराया जाएगा, ठीक है। कॉलेज में यानी कि ऑफलाइन के माध्यम से जो Ex-regular का exam form है, जो पिछले सेशन के स्टूडेंट है उनका ऑफलाइन के माध्यम से exam form भरा जाना है, ठीक है। तो देखिए इसका कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं आया है, ठीक है, इसका कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं आया, इसीलिए आपको जो है वो श्योर करके पक्का जो है वो ये नहीं बता सकते हैं कि आपका जो है वो ऑफलाइन फॉर्म भराएगा। तो आप लोग अपना फॉर्म भरने का जानकारी जो है वो कॉलेज जाके ले सकते हैं, ठीक है। कॉलेज जाने के बाद आपको बस ये जानकारी लेना है कि जो आप Ex-regular हैं, ठीक है, आप पिछले सेशन के स्टूडेंट हैं, आपका exam form जो है वो ऑनलाइन नहीं खुल रहा है, ठीक है, आपको जो है वो exam form भरना है तो आप कैसे, आपका क्या ऑप्शन है exam form भरने का, ठीक है। अगर आपको कॉलेज में कोई फॉर्म देता है तो कॉलेज में फॉर्म भर के जमा कर दीजिए, पैसा अगर ले रहा है, पेमेंट ले रहा है तो पेमेंट जमा कर दीजिए और जो भी आप जमा कीजिएगा उसका रसीद ले लीजिएगा, ठीक है। तो फिलहाल इसके लिए कोई नोटिस, ऑफिशियल नोटिस जारी नहीं हुआ है, ठीक है। अगर पिछले साल के हिसाब से हम लोग देखें, पिछले साल का जो record है, पिछले साल जैसा हुआ था कि जिसका जिसका exam form नहीं भरा पाया था ऑनलाइन, ठीक है, जिसका exam form online नहीं भरा पाया था उसके लिए ऑफलाइन exam form जारी किया गया था, ठीक है। ऑफलाइन exam form भरने का एक दो दिन के लिए जो है वो डेट जारी किया गया था, दो तीन दिन, जिसके जिसके जो exam form online के माध्यम से नहीं खुला हुआ था, ठीक है। तो इसके लिए भी आप लोग जो है वो इंतज़ार कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन हालांकि आज जो है वो आप आप लोगों के पास अब दो तीन दिन बचा हुआ है, मतलब तीन चार दिन मान के चलिए फाइन वाइन लगा के, ठीक है। तो तीन चार दिन लगभग आप लोगों के पास बचा हुआ है, तो exam form भरना है, ठीक है। तो आप लोगों को कॉलेज जाके जानकारी लेना होगा, ठीक है। Ex-regular का exam form कॉलेज जाके जानकारी ले लीजिए कि भरना कैसे है, ठीक है। आप लोगों का यहाँ पे डेटा पूरा अपलोड नहीं हुआ है, इसलिए फॉर्म जो है वो नहीं खुल रहा है, ठीक है। और फॉर्म भरने में कोई दिक्कत है तो आप यहाँ टेक्निकल सपोर्ट इस इस जो है वो क्या बोलते हैं फ़ोन नंबर पे इस पे कॉल करके जो है वो जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। अगर आपका पैसा कट गया, फॉर्म नहीं खुल रहा है, पैसा बहुत देर हो चुका है, पेमेंट जो है वो दोबारा मांग रहा है, ये सारा चीज़ जो है वो आप इस पर बात करके जो है वो अपना प्रॉब्लम का solution ले सकते हैं, ठीक है।
तो फिलहाल कोई ऑफलाइन फॉर्म भरने का ऑफिशियल नोटिस नहीं है, लेकिन आ, सुनने में आया है कि जो कॉलेज में जो है Ex-regular का फॉर्म भराया जा रहा है, ठीक है। तो Ex-regular वाले जितने स्टूडेंट हैं, पिछले सेशन के स्टूडेंट, वो कॉलेज जाके जानकारी ले लीजिए कि फॉर्म भरना कैसे है, ठीक है। अगर उन्होंने कहा कि जो है वो फॉर्म अभी नहीं आया है या नहीं भरा रहा है, तो आप लोगों को जो यूनिवर्सिटी का नोटिस का इंतजार करना होगा। अगर वहाँ पर मिल जाता है आपको फॉर्म तो वहाँ भर दीजिए, और चालान करता है या फिर पेमेंट लेता है, जो भी होता है उसका रसीद ले लीजिए, पेमेंट कर दीजिए, ठीक है। तो आपका फॉर्म भरा जाएगा, ठीक है। अगर आगे यूनिवर्सिटी की तरफ से कोई नोटिस आता है तो आप लोगों को बता दिया जाएगा, ठीक है। फिलहाल यहाँ तक यही जानकारी था। अगले वीडियो में अगले अपडेट के साथ मिलते हैं LNMU Notes के यूट्यूब चैनल पे।